Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक और एक्सपीरियंस वीडियो, और ये एक्सपीरियंस वीडियो हमारा 40 और आज हम आपको बताने वाले हैं एक नया एक्सपीरियंस। जी हाँ दोस्तों, हमारे हावड़ा सेंटर से हमारे एक स्टूडेंट ने हमसे अपना एक्सपीरियंस शेयर किया और बताया कि सर आज क्या क्या हुआ। तो दोस्तों आज जानते हैं इस वीडियो के अंदर कि कैसे कैसे आज का जो है ट्रेड टेस्ट हुआ और क्या क्या जो है आपको रिक्वायरमेंट्स लगेगी और कैसे कैसे जो है आपको पास होने के लिए जो है स्मार्ट वर्क करना होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो चलिए दोस्तों, मैं सबसे पहले आपसे बात करूंगा दोस्तों कि अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पे आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। और साथ ही दोस्तों जब भी कोई नया फॉर्म, जब भी सरकारी नौकरी का निकलता है तो उसके फॉर्म के नोटिफिकेशन से लेकर दोस्तों उसके फाइनल रिजल्ट तक हम पूरी जानकारी आपको जो है स्मार्ट नौकरी चैनल पर उपलब्ध कराते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब इस वीडियो को। तो मैं सबसे पहले बता दूँ दोस्तों कि आपको जो है हावड़ा सेंटर पर जो है पहुँचने के लिए आपको पता ही होगा, लेकिन अगर आपको नहीं पता तो हम जो है आपको डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे देंगे दोस्तों। बाई ट्रेन आपको जाना है तो कैसे कैसे उतरना होगा आपको वो भी बता सकते हैं दोस्तों। आपको जो भी अगर कुछ नीडेड है आपको लगनी तो आप जो है वीडियो के नीचे कमेंट करके हमसे पूछ लीजिए, हम आपको सेपरेटली भी जो है सारा इंस्ट्रक्शन बाई देने वाले हैं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं बता दूं दोस्तों कि जो आपका सेंटर है, जी हाँ दोस्तों, वहाँ पे आपको एक दिन पहले पहुँचना होगा। मैं एक दिन हमेशा पहले इसलिए बताता हूँ दोस्तों कि एक दिन पहले पहुंचने से ये होता है कि आपका जो बॉडी रिलैक्सेशन होता है वो बहुत अच्छा हो जाता है, आपकी बॉडी पूरी रिलैक्स हो जाती है, पूरा आप जो है थके होते हैं तो सफ़र करके, काफ़ी दूर दूर से बच्चे आते हैं, कोई गुजरात से आ रहा है, कोई बिहार से आ रहा है, कोई पंजाब से आ रहा है, मतलब जो जैसा फॉर्म भरा होगा अपने हिसाब से, तो जो है दूर दूर के सेंटर के जो बच्चे हैं उनको काफ़ी दिक्कत हो जाती है, तुरंत आके तुरंत जो है ट्रेड टेस्ट के लिए जाने के लिए तैयार नहीं हो पाते उतने अच्छे से, क्योंकि आप सभी को पता है कि हमारा शरीर जो है उसको थोड़ा रेस्ट चाहिए। आप लगातार सफ़र करके आते हैं आठ घंटा दस घंटा, उसके बाद आप ट्रेड सेंटर के लिए जाते हैं तो वहाँ पे आपको पता है ऑलरेडी जो इतना कॉम्पिटिशन टफ है कि चार सौ लोगों में से सिर्फ दस से बारह लोगों को सेलेक्ट किया जा रहा है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, एक दिन पहले पहुंचना है, अपने बॉडी को रिलैक्स करना है, पूरी तरह से जो है अपनी प्रिपेयर करने की तैयारी करनी है, यानी आपके डॉक्यूमेंट को लेकर। और एक बार आपको रात को, यानी अगर आप रात को पहुंचते हैं तो आप जो है एक बार जो है प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा हर चीज़ की, जो जो आप बनाने के लिए आप आए हुए हैं, यानी वाटर कैरियर में आपको जो जो बताया गया है, ऑमलेट से लेकर रोटी आटा सानने तक सब कुछ आपको जो एक बार घर पे प्रैक्टिस करनी होगी और वो आपकी फाइनल प्रैक्टिस होगी दोस्तों। ये हम एक्सपीरियंस बता रहे हैं हमारे एक जो सेलेक्ट हुए स्टूडेंट का, उन्होंने बताया सर कि मैं एक दिन पहले पहुँचा, आपका वीडियो देखा था कि उसमें आपने कहा था एक दिन पहले पहुँचना, मैं पूरी तरह से जो है संतुष्ट हो गया कि एक दिन पहले पहुँच चुका हूँ, अपना सेंटर देख लिया हूँ। उसके बाद मैंने क्या किचन में जाके पूरी प्रैक्टिस एक बार दोहराई, जो जो मैंने घर भर पे प्रैक्टिस किया था, और वो चीज़ करके जाके मैंने ट्रेड सेंटर में दिया और वहाँ पे मेरा सिलेक्शन हो गया। तो दोस्तों अब बात करते हैं डॉक्यूमेंटेशन की। तो डॉक्यूमेंटेशन में आपको पता है कि सबसे पहली चीज़ होता है आपका एडमिट कार्ड। वो एडमिट कार्ड तो आपको हमेशा रेडी रखना है, दो कॉपी इसकी तैयार रख लेना। उसके बाद आपको ज़रूरत होगी आपके आईडी प्रूफ की, तो यानी आईडी प्रूफ आपका मैच होना चाहिए, उसमें डेट ऑफ बर्थ जो है डीओबी होता है, डेट ऑफ बर्थ वो आपका मैच होना चाहिए आपके आईडी कार्ड के और हॉल टिकट में से। अगर दोनों मिसमैच होता है तो आपको वहीं से बाहर कर दिया जाएगा। उसके बाद आपको चाहिए दसवीं और बारहवीं का सर्टिफिकेट, यानी कि एजुकेशन के बारे में हम बात कर रहे हैं अब यहाँ पे। तो टेंथ और ट्वेल्थ का आपका एजुकेशन का सर्टिफिकेट लगेगा दोस्तों, तो आप इसको रेडी रखिएगा और ओरिजिनल कॉपी जरूर लेके जाइएगा साथ में।
अब आ जाते हैं हम अपने तीसरे चीज़ पे जो है जाति प्रमाण पत्र। तो जाति प्रमाण पत्र में आपको दोस्तों चाहे वो एससी हो, चाहे एसटी हो, चाहे ओबीसी वाले हों, चाहे ईडब्ल्यूएस वाले हों, कोई भी कैटेगरी के लोग हों, आप सभी को जो है अपना अपना सर्टिफिकेट ओरिजिनल में लेके जाना होगा दोस्तों, वो एक बार चेक करेंगे और उसके बाद आप एक बार देख लीजिएगा कि आपका जो है सर्टिफिकेट का वैलिडिटी, जी हाँ ओबीसी वालों के लिए तो स्पेशली क्योंकि उनको जो है जहाँ लगता है तो वो अपनी तारीख जरूर देख लीजिएगा कहीं एक्सपायर तो नहीं हो चुका है। और एस सी एस टी वाले ये देख लीजिएगा कि आपका सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर्मेट में है या स्टेट गवर्नमेंट में है। अगर स्टेट गवर्नमेंट में है तो आप एक बार अप्लाई जरूर कर दीजिएगा क्योंकि आपको जो है बाद में लगने वाला है। तो ये सारी चीज़ें हो गई आपकी डॉक्यूमेंटेशन को। उसके बाद यह होता है दोस्तों, आप जब ट्रेड सेंटर पे पहुँचेंगे तो वहाँ पे एक कांस्टेबल होगा आपको जो वहाँ पे बैठा होगा और वहाँ पे आप लोगों को ऐसे ज़मीन पर जो है बैठा दिया जाता है। जी हाँ, एक लाइन से आप जैसे जैसे लोग आते रहते हैं और उस हिसाब से आपको बैठा दिया जाता है। उसके बाद काम चालू होता है दोस्तों, काम चालू हो जाता है। इसका मतलब कि एक कांस्टेबल उठेगा और आप लोगों को एक लाइन से जब बैठे हुए हैं आप सभी को क्या करेगा कि बीस बीस की जगह पे काट देगा कि ये आपका एक बैच नंबर वन यहाँ से, बैच नंबर टू यहाँ पे, बैच नंबर थ्री यहाँ पे, बैच नंबर फोर, यानी हर बैच में आपको लगभग 20 स्टूडेंट मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, 20-20 का जो है बैच होता है, यानी एक से लेकर 20 तक वालों को एक बैच दे दिया जाएंगे, उसके ऊपर पीछे वालों को अपना नंबर। ये आपको कोई खास जो है आपको टैग नहीं दिया जाएगा, यानी आपको खुद को याद रखना होगा। वो आपसे कहेंगे कि एक से लेकर 20 तक जो बैठे हैं सीरियल वाइज वो हैं एक बैच नंबर वन में, उसके पीछे वाले 20 लोग अपने आप को गिन लीजिए और उसके बाद हो जाएंगे बैच टू में। इस प्रकार जो है आपको खुद को जो है अपने आप को ढालना है उनके अंदर जैसे वो आपको बताते हैं, और आपको थोड़ा स्मार्ट वर्क करना है दोस्तों। ये मत सोचिए कि आपको कोई आएगा बताएगा कि आप थर्ड बैच में या फोर्थ बैच में हैं, कि इसलिए आपको क्या है अपना नंबर याद रखना है। वहाँ पे भर्ती में ऐसा ही हो रहा है दोस्तों, कोई भी जो है आपको सुविधा नहीं है कि आपको जो है इतना स्पेशली ट्रीटमेंट मिलेगा, यानी कि सबको जैसा ट्रीटमेंट मिलता है, आपको पता है पुलिस भर्ती में कितना स्ट्रिक्टली होता है, लोग कैसे बिहेव करते हैं, तो आपको उतना सब कुछ सहना होगा। ये मत सोचिएगा कि मुझे गुस्सा आ रहा है या फिर समथिंग मेरे साथ अच्छा बिहेव नहीं कर रहे, ये सभी के साथ ऐसा हो रहा है। तो वहाँ पर अपने गुस्से को काबू कीजिएगा और जो है पेशेंस के साथ काम लीजिए, क्योंकि क्या कर सकते हैं, आप जॉब के लिए आए हैं, थोड़ा तो आपको सहना पड़ेगा। तो दोस्तों ये सारी दिक्कतें ऐसी हुई जो हमारे स्टूडेंट के साथ हुआ। उन्होंने हमसे बताया कि सर काफ़ी दिक्कत होती थी बैठने को, जो है अच्छी तरीके से कुछ दिया नहीं गया, ज़मीन है, ज़मीन में कहीं पत्थर कट रहा है, कभी ये, फिर उसके बावजूद भी उठने का मौका नहीं दिया जाता। आप बैठे रहो अपनी जगह पे जब तक आपका नंबर नहीं आता, कहीं जा नहीं सकते, वॉशरूम जाने के लिए भी काफ़ी दिक्कत है, बार बार बोलने पर भी वो हमको जाने का अनुमति नहीं देते। तो ये सारी दिक्कतें आपके साथ होने वाली हैं, इसलिए आप क्या कीजिए, सारा फ्रूट्स वगैरह जो भी आप कुछ खा सकते हैं, मतलब जो आप कुछ पसंद हो, क्योंकि वहाँ पर चार से छः घंटे का समय जा रहा है दोस्तों, तो इतना समय आपको बिना पानी प्यास के तो आप बैठ नहीं सकते, यानी कुछ ना कुछ तो आपको खाने के लिए चाहिए। तो इसलिए आप क्या कीजिए, कुछ खाना वाना वगैरह आप अगर कैरी करते हो तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं तो फिर आप जो है पैक्ड फूड का इस्तेमाल कीजिए, कुछ ब्रेड जैम्स या फिर आप फ्रूट्स में कैरी कर सकते हैं, जूस वगैरह, ताकि आप जो है तरोताज़ा रहें, क्योंकि आपकी फिटनेस ही आपके लिए जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप जितना फ्रेश रहेंगे, जितना अपने आप को तरोताज़ा रखेंगे उतना अच्छा होगा। तो ये सारी चीज़ें हो गई आपको जो है एग्जाम सेंटर में पहुंचने के बाद कि क्या क्या आपको कैसे करना है। अब आ जाते हैं अंदर की बातें। तो अंदर की बातें में आपको सबसे पहली चीज़ तो आपको ये पता है कि रोटी बनाना तो आपको सभी को कंपलसरी है। जी हाँ, रोटी और आटा सानना। तो यहाँ पे आपको क्या पूछा जाएगा दोस्तों, एक चीज़ जो है नई ऐड हुई है कि आपको ना एक पूछा जाता है वहाँ पे जितने बैच आएंगे, जैसे बैच नंबर वन को बुला लिया गया तो उनसे पूछा जाएगा कि आपको क्या है, कितने से किन किन को जो है रोटी बनाने आता है। फिर वो सभी वहाँ पे हाथ उठाएंगे और किन किन लोगों को अच्छे तरीके से रोटी बनाने आता है। तो यहाँ पे जो है आप एक्सपर्ट लोग जितने होते हैं वो अपना हाथ उठाते हैं कि हाँ सर मुझे बहुत अच्छे तरीके से आता है। और कुछ लोग जो नर्वस होते हैं जो कहते हैं कि नहीं सर मैं थोड़ा लिटिल बिट हूँ, मतलब अभी नई नई प्रैक्टिस किया हूँ अभी बस रिसेंट में। और कुछ लोग होते हैं जो काफ़ी समय से जो है प्रैक्टिस कर रहे हैं, इसका मतलब काफ़ी समय से जो है वो अकेले रहते हैं या फिर उन्हें खाना बनाने का कोर्स किया हुआ है या फिर वो खाना ऑलरेडी बनाते थे कहीं पर काम पर भी या जॉब पर भी, तो ऐसे लोगों का जो है अलग अलग कर लिया जाता है। फिर उनसे जो है स्पेशली रोटी बनवाया जाता है और जो दूसरे स्टूडेंट्स हैं उनसे कहा जाता है कि आप फिर ऑमलेट बना सकते हैं बेटर या फिर रोटी बना सकते हैं। तो फिर आपको यहाँ पे जो है पूछने का मौका दिया जा रहा है, यानी कि बहुत अच्छी चीज़ ये है आपके लिए, क्योंकि आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है कि अगर आपको जो है अच्छी तरह से रोटी नहीं आता तो आप जाके ऑमलेट में चूज़ कर सकते हैं। यानी आपको एक ना एक तो करना ही होगा दोस्तों, ऐसा है नहीं कि आप किसी एक राउंड को छोड़ स्किप कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं। पास होते हैं तो फिर आपको सेकेंड राउंड में वापस वो चीज़ दी जाएगी। यहाँ पे है आपको पहला जो प्रेफरेंस, तो यहाँ पर आपको दोस्तों क्या हुआ, पूछा जा रहा है। पूछने के बाद आपको एक पहला जो प्रेफरेंस है, जो पहले सबसे पहले रोटी बनवाया जाता था, यहाँ पे आपको ये थोड़ी सी जो है गलीमत मिल रही है कि आपको पूछ कर जाएगा कि आपको सबसे ज़्यादा पसंदीदा क्या है, आप किस चीज़ में एक्सपर्ट है, फिर वो चीज़ें आपको बनानी होगी। यानी कुछ लोग कहते हैं हमें रोटी बनाना है तो वो रोटी बना रोटी से स्टार्ट करते हैं, कुछ लोग ऑमलेट से स्टार्ट कर रहे हैं, बस यही डिफरेंस है और कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं दिया गया है। रोटी बनाने में आजकल बहुत गलतियाँ हो रही दोस्तों, ये हमेशा से हो रही। काफ़ी लोग जो है सिर्फ पहले स्टेप में फेल हो जा रहे हैं, कोई सेकंड राउंड में नहीं फेल हो रहा है, कुछ लोग तो आधे से ज़्यादा लोग फर्स्ट राउंड में फेल हो जाते हैं या फिर थर्ड राउंड में फेल हो रहे हैं। यानी कि कोई लोग फर्स्ट राउंड पार क्यों नहीं कर पा रहे, यानी कि ज़्यादा जो परसेंटेज है वो क्या रीज़न है, वो है आटा सानना, रोटी बनाना। आटा सानते समय गलती हो जा रही है, बार बार पानी आप लोग ज़्यादा जब मिला दे रहे हैं। आप सभी को मैंने बताया कि एक कप जो है आपको आटा दिया जाता है, एक कप एक गिलास जो भी आप समझे, आपको उसका जो एक्यूरेट वेट मैंने बताया कि सौ ग्राम का जो है आटा दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप घर पर जो है प्रैक्टिस करने के लिए सौ ग्राम आटा लीजिए। सौ ग्राम आटे को आप एक मिनट में टाइमर सेट कीजिए। टाइमर सेट करने के बाद उसके बाद उसको थोड़ा थोड़ा पानी मिलाइए और कैसे कैसे उसको गूँथना है उसको अच्छी तरह से, फिर थोड़ा सा उसमें ऑयल का इस्तेमाल कीजिए जो भी आपके पास हो, घी वगैरह, ताकि आटा मुलायम हो। मुलायम होने के बाद जब आप उसकी रोटी बनाते हैं तो काफ़ी पतली, थिन और काफ़ी चमकदार होता है, क्योंकि आपको पता है कि जब उसमें ऑयल लगा है, यानी कि घी का इस्तेमाल किया गया है, कुछ भी आप ऑयली चीज़ इस्तेमाल किए तो वो चिकना हो जाती है और उसके बाद जो है वो रोटी बहुत चिकनी यानी साफ़ भी होती है और साथ में दोस्तों बहुत नरम होती है। जब उसकी रोटी आप बनाते हैं तो वो अच्छी तरह से पकती भी है और फूलती है। काफ़ी लोगों का ये दिक्कत हो रही है, रोटी बीच में से फुला ले रहे हैं, क्योंकि जो हिस्सा पक जाता है रोटी का वो हिस्सा फूल जा रहा है, बाकी साइड साइड की रोटियां जो है चपक जाती है। आपको पता है कि जब रोटी कच्ची रहेगी तो वहाँ से वो नहीं फूलेगी, इसलिए आप क्या कीजिए साइड साइड से ज़रूर पकाइए। आप लोग ध्यान दीजिए, आप लोग बहुत नर्वस हो जा रहे हैं। काफ़ी स्टूडेंट जो है इस वजह से फेल हुए हैं कि उनका जो है रोटी अच्छी तरह से पकी नहीं थी। तो ये चीज़ें करने के बाद आपको सेकेंड स्टेप में दिया जाएगा, आप सेकेंड स्टेप में ऑमलेट बना सकते हैं।
या फिर आप जो है सब्जी काटने के लिए आपको दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सब्जी काटने का अर्थ यहाँ पे यह है कि आलू बैंगन की आपको जो है सब्जी बनाने की दी जाएगी। आपको लौकी की सब्जी भी दी जा सकती है, पालक की भी दी जा सकती है, मेथी की भी दी जा सकती है। ये डिपेंड करता है दोस्तों आपका ट्रेड टेस्ट किस दिन पर है, उनके पास क्या सामान उपलब्ध है, क्योंकि ये आपसे नहीं कहा गया कि हम आपसे बैगन की ही सब्जी बनवा रहे हैं। अगर हमने फर्स्ट डे जो है बैगन की सब्जी बनवाई तो सेकंड डे की भी सब्जी बनवाई, जिसका मतलब ये नहीं कि हमने लिख कर आपको दिया है कि हम थर्ड डे पर भी सेम सब्जी बनवाएंगे, क्योंकि आप सभी को पता है RPF Trade test है, यहाँ पर आपसे कुछ भी जो है चेंजेस कर लिया जाता है। तो आप एक्सपीरियंस वीडियो को जरूर देखिए, लेकिन इतना समझिए कि कुछ भी एक्सपीरियंस वीडियो हम जो देख रहे हैं वो पास्ट है, यानी फ्यूचर के लिए चेंजेस हो सकता है यहाँ पे, क्योंकि हमें दिल्ली कपूरथला को भी नहीं भूलना है। उनके साथ भी सेम इसी प्रकार का हुआ था कि पहले कुछ हो रहा था फिर बीच में अलग हो जाता था, क्योंकि ये डिपेंड करता है जितने नंबर स्टूडेंट जो है बढ़ते हैं और जो है उनके पास सामान की जो है उपलब्धता हो जाती है, सारी चीज़ें अगर उनके पास मिल जाती है तो सभी चीज़ों का इस्तेमाल करना स्टार्ट कर देते हैं। उसके बाद जो दोस्तों आपको सब्जी बनाने के बाद दिया जाएगा एक लास्ट मौका। लास्ट मौका ये है कि आपके पसंदीदा जो है खाना आप क्या बनाते हैं वो आपसे आज बनवाया जाता है, तो वो बनाना पड़ेगा आपको दोस्तों। तो हमारे स्टूडेंट का क्या हुआ, पहले उन्होंने अच्छे से रोटी बनाई तो रोटी वाला स्टेप उन्होंने पास किया, उसके बाद उनसे बैगन की सब्ज़ी बनानी गई, वो उन्होंने वो भी पास किया। नंबर तीन पे फिर उन्होंने बनाया दोस्तों बिरयानी। जी हाँ दोस्तों, बिरयानी उनसे इसलिए बनाया गया क्योंकि उन्होंने खुद कहा कि मुझे बिरयानी बनाना बहुत पसंद है, तो उन्होंने एक वेज बिरयानी बना के जो है दिखाया। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें उन्होंने किया और जाके उनका सिलेक्शन पक्का हो गया दोस्तों। तो आप सभी को जो है मैं इसी प्रकार का इंस्ट्रक्शन दूंगा कि जैसे हमारे स्टूडेंट ने अपने आप को जो है ढाला, अपने आप को जो है प्रिपेयर किया पहले से, क्योंकि आपको सब कुछ एग्जाम में प्रिपेयर नहीं होना पड़ता, उसके पहले से सब कुछ सेटअप होना चाहिए। आप भी एग्जाम से पहले जो अपने आप को प्रिपेयर कीजिए, अपने आप को रिलैक्स दीजिए, समय से पहले जाइए, सब कुछ निश्चिंत हो जाइए, घर पे प्रैक्टिस कीजिए और देखिए कितनी आसानी से जो है आपको वहाँ पे सिलेक्शन हो जाता है। तो thank you so much दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई अपडेट के साथ। And thank you for watching this video.